हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Target SSC 2020 में। आज हम डिस्कस करेंगे PQRS यानी पैराजम्बल को किस टाइप से करना है और कम टाइम में इन्हें कैसे करें, साथ में Tricks के बारे में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो 100% आपके लिए यूजफुल होने वाली है, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। इससे आपको पता चलेगा कि पैराजम्बल को करते किस टाइप से हैं और कम टाइम में इन्हें कैसे करना है, साथ में इनमें एक्यूरेसी हम कैसे ला सकते हैं। तो बात करते हैं यहाँ पे पहले, यानी पैराजम्बल यहाँ पे दिख रहा होगा स्क्रीन पे, फर्स्ट वाला हमारा ये है। स्टार्ट करते हैं पैराजम्बल नंबर 1। तो यहाँ पे देखिए फर्स्ट नंबर और लास्ट वाली लाइन आपको दी होगी और जो बीच की आपकी चार लाइनें होंगी यानी PQRS, उन्हें आपको अरेंज करके सही टाइप से उन्हें लगाना है, कौन सा वाला पहले आना है ये आपको बताना है। तो फर्स्ट और लास्ट लाइन हमारी दी होगी। अगर हम SSC steno 2018 की बात करें तो वहाँ पे जो पैराजम्बल आया था हमारा ईजी लेवल का आया था, यानी तीन लाइन में हमारा आया था एक्स वाई जेड करके, जो कि हमारा ईजी था। एवरेज स्टूडेंट के यहाँ पे पाँच के पाँच नंबर यहाँ पे पाँच के पाँच सही होंगे, बट हो सकता है कि इस बार आपका थोड़ा पैराजम्बल का लेवल थोड़ा बढ़ा दें, इसलिए ये इस वीडियो में मैं अच्छे लेवल के यहाँ पे पैराजम्बल में डिस्कस करूँगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखना और आपको भी करना है कि आपके कितने इसमें राइट जाते हैं, जितने भी पैराजम्बल इस वीडियो में मैं कराऊंगा। फर्स्ट वाले की बात करें तो Rani Padmini was a Rajput queen, ठीक है। तो रानी पद्मिनी जो थी वो एक राजपूत रानी थी। P Alauddin Khilji invaded India and reach the gates of Chittor, the capital city of the Rajput. Invaded मतलब होता है आक्रमण करना। तो अलाउद्दीन खिलजी ने आक्रमण किया था भारत पर और वो पहुंचा था चित्तौड़ के द्वार पर, जो कि क्या थी, कैपिटल सिटी ऑफ राजपूत थी। तो क्वेश्चन जीके का क्वेश्चन एक यहाँ से बन भी गया, the capital city of the Rajput वो क्या होगी, चित्तौड़। क्यू की बात करें, but the Rajput under Rani Padmini fought like tiger, लेकिन जो राजपूत थे वो पद-, रानी पद्मिनी के जो अंडर लड़े थे, कैसे लड़े थे, टाइगर की तरह लड़े थे। आर की बात करें, Khilji attack Chittor again and rushed into the fort only to be stun. Khilji ने दोबारा चित्तौड़ पर आक्रमण किया और वो कैसा, यानी किले में जब वो गया, अंदर गया तो कैसा स्तब्ध रह गया, यानी हैरान रह गया। एस की बात करें, Khilji desire to capture Chittor and its beautiful queen Rani Padmini. Khilji की जो इच्छा थी, जो आक्रमण करने का उद्देश्य था, वो चित्तौड़ पर कब्जा करने का था और उसकी जो ब्यूटीफुल क्वीन थी उस पर कब्जा करने का था। सिक्स लास्ट में आएगा, the Rani and the other women had burn themselves alive. जो रानी और उसके साथ की जो दूसरी वुमेन थी उन्होंने खुद को जिंदा जला दिया। अब यहाँ पे एक चीज़ आप नोटिस करोगे, दोबारा जब खिलजी ने आक्रमण किया और वो हैरान रह गया, जब वो किले में गया तो वो हैरान रह गया, और मूवी भी यहाँ पे आई थी, वो चीज़ देखोगे तो आराम से ये चीज़ आप सही कर लोगे। तो आर वाला देखोगे तो Khilji attack Chittor and rushed into the fort only to be, हैरान वो इसलिए रह गया क्योंकि उसने देखा जो रानी और उसके साथ की जो वुमेन थी, महिलाएं थी, उन्होंने खुद को जला दिया। इसका मतलब हमारा आर जो है लास्ट में आएगा और ऑप्शन के अकॉर्डिंग देखोगे तो आर हमारा सेकंड वाले में लास्ट में है, इसका मतलब बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल राइट है। तो आपको पढ़ना था और आपको पता चल जाएगा कि लास्ट में कौन सा आएगा और उसके बाद हमारा कौन सी लाइन है। तो ये चीज़ है ट्रिक्स है जो आप कर सकते हो कम टाइम में। अब हर चीज़ में यहाँ पे ट्रिक नहीं लगेगी तो आपको कहीं ना कहीं मीनिंग वाले भी आपके आ सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे आएगा ऑप्शन नंबर पी, ठीक है। पी आएगा क्यों? अलाउद्दीन खिलजी ने भारत पर आक्रमण किया और वो चित्तौड़ के द्वार पर पहुंचा जो कि कैपिटल सिटी थी राजपूत की। तो फर्स्ट हमारा आएगा पी। उसके बाद क्या आएगा? उसका आक्रमण करने का उद्देश्य क्या था? आक्रमण क्यों किया? क्योंकि वो चित्तौड़ पर कब्जा करना चाहते था और जो उसकी ब्यूटीफुल क्वीन रानी पद्मिनी पर भी वह कब्जा करना चाहता था। तो उसके बाद हमारा आ जाएगा एस। लेकिन क्या हुआ, बट जो राजपूत थे वो रानी पद्मिनी के अंडर जो है कैसे लड़े, टाइगर की तरह रहे, तो लड़े। तो यहाँ पे आएगा क्यू। उसके बाद हमारा आर आएगा। खिलजी ने दोबारा से अटैक किया चित्तौड़ पर और वो जैसी किले के अंदर पहुंचा तो वो हैरान रह गया, ठीक है। फिर आएगा आर। हैरान क्यों रहा है? क्योंकि इसने देखा जो रानी पद्मिनी थी और उसके साथ की जो वो महिलाएं थी उन्होंने खुद को जला दिया। तो P S Q R option number B बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगला देखते हैं, our life is full of ups and down. जो हमारी लाइफ है पूरी तरह उतार चढ़ाव से भरी हुई है। P, they do they too had problems in their lives. उनकी भी प्रॉब्लम्स होती है, उनकी लाइफ में भी उनकी भी प्रॉब्लम थी। When we face failures we are often disheartened. जब हम असफलता का सामना करते हैं तो हम अक्सर कैसे निराश हो जाते हैं, हम अक्सर निराश हो जाते हैं। They fought against all odds and achieve success. तो उन्होंने अपनी जितनी भी बाधाएं थी उनके खिलाफ वो लड़े और सफलता हासिल की। As the lives of great man inspired, जो ग्रेट मैन की जो लाइफ होती है, जीवन होता है, वो हमें इंस्पायर यानी प्रेरणा देता है। By following them we can overcome crisis. हम उन्हें फॉलो, उनका अनुसरण करके हम भी अपनी बाधाओं को दूर कर सकते हैं या फिर अपनी असफलता को सफलता में हम बदल सकते हैं। तो सबसे पहले हमारी लाइफ पूरी तरह जो है उतार चढ़ाव से भरी हुई है, ये हमारी फर्स्ट लाइन हो गई। इसके बाद क्या आएगा? इसके बाद जब हम असफलता का सामना करते हैं तो हम अक्सर कैसे हो जाते हैं, निराश हो जाते हैं, यानी क्यों हमारा पहले आएगा। इसके बाद इसमें भी ट्रिक की बात करूंगा कि ट्रिक से हम कैसे कम टाइम में कर सकते हैं हमें, ठीक है। इसके बाद ये आएगा, तो उसके बाद वो कह रहा है कि हमें जो है, जो ग्रेट मैन होता है उनका जीवन जो है हमें प्रेरणा देता है। प्रेरणा क्यों देता है? क्योंकि उनकी लाइफ में भी प्रॉब्लम थी। तो सबसे पहले क्यू आया, फिर एस आया, फिर क्यू आया, लेकिन उन प्रॉब्लम को उन्होंने क्या किया, उनके खिलाफ वो लड़े और उसके बाद उन्हें सफलता हासिल की। तो इसके बाद क्यू एस पी आर आएगा, सफलता हासिल की। तो हमें उनका अनुसरण करना चाहिए और हमें भी, जिससे क्या होगा, हम भी अपनी बाधाओं को दूर कर सकते हैं या अपनी समस्या को दूर कर सकते हैं। तो Q S P R option number fourth इसका बिल्कुल राइट है।
ठीक है। तो एक चीज़ यहाँ पे देखोगे तो एस हमारा पहले आएगा, the life of great man inspire us. जो लाइफ होती है ग्रेट मैन की वो हमें इंस्पायर करती है, क्यों? क्योंकि उनकी लाइफ में भी प्रॉब्लम थी। तो एस के बाद पी आएगा, लेकिन प्रॉब्लम के खिलाफ वो लड़े तो पी के बाद आर आएगा। पी के बाद आर हमारा मीनिंग के अकॉर्डिंग बिल्कुल राइट बैठता है, तो पी के बाद आर यहाँ पे देखोगे फर्स्ट और फोर्थ में, तो इसका मतलब सेकंड और थर्ड हमारा कट जाएगा। अब यहाँ पे देखिए क्यू पहले आएगा या एस पहले आएगा, तो यहाँ पे एस के बाद हमारा पी आएगा, क्योंकि जो ग्रेट मैन की जो स्टोरी है, जीवन है, वो हमें इंस्पायर करता है। क्यों? क्योंकि एस के बाद पी आएगा, ठीक है। तो इस चीज़ को आप अंदाज़ा लगा सकते हो या कम टाइम में इस चीज़ को डायरेक्ट आप कर सकते हो कोई भी दो को मैच करके। तो ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल इसका राइट हो जाएगा। The majority of children world wide who are out of school are girls. जो मेजोरिटी है चिल्ड्रन की पूरे दुनिया भर में, जिनमें जो कि स्कूल के बाहर हैं, वो क्या है, लड़कियां, यानी गर्ल्स ज़्यादा जो हैं स्कूल से बाहर है, यानी गर्ल्स कम एजुकेटेड है अगर वर्ल्ड वाइड हम बात करते हैं तो। अब यहाँ पे she marries much later in life and has fewer children. तो वो क्या करती है अपने लाइफ में, अपने जीवन में बाद में शादी करती है और उनके जो बच्चे हैं वो भी कम होते हैं। क्यों? A working women spend ninety percent of her income on her on the family. एक जो वर्किंग वुमेन होती है वो अपनी इनकम का नाइन्टी परसेंट अपनी फैमिली पे क्या करती है, खर्च करती है। Are an educated women acquire self respect and confidence. एक एजुकेटेड वुमेन जो होती है वो प्राप्त करती है आत्मसम्मान और आत्मविश्वास। Child mortality drops and fewer cases of mothers die in child birth. Child mortality mortality drops यानी जो बच्चों की मृत्यु दर है उसमें कमी आई है और बहुत ही कम केस अब मिलते हैं कि जब बच्चा जो है चाइल्ड बर्थ यानी जन्म के समय वो मर जाता है। So when you educate a women, इसलिए जब हम एक वुमेन को एजुकेट करते हैं तो she benefits cascade across the society, तो वो समाज भर में बेनिफिट उसे मिलता है किस चीज़ का, कास्केट का। कास्केट का मीनिंग जो होता है अगर सर्च करोगे तो झरना यहाँ पे होता है, बट यहाँ पे कुछ उसका मीनिंग अलग सेंस में उन्होंने लिया है। तो सबसे पहले यहाँ पे वुमेन के ऊपर है, तो सबसे पहले वुमेन को एजुकेटेड होना चाहिए। अब एजुकेटेड होगी तो क्या होगा, सबसे पहले हमारा आएगा आर वाला, एन एजुकेटेड वुमेन। एक एजुकेटेड वुमेन क्या करती है, उसे प्राप्त करती है आत्मसम्मान और आत्मविश्वास वो प्राप्त करती है। उसके बाद जब वो एजुकेटेड होगी, पढ़ेगी, तो क्या करेगी अपनी लाइफ में, फिर शादी जो कम एज में करते हैं वो एजुकेटेड ना होने के कारण भी बहुत सारी ये हो जाती है कि काफ़ी कम एज में वो शादी होती है, तो वो एजुकेटेड होगी, उसके बाद वो अपनी लाइफ में शादी हुई बाद में करेंगे। अब एजुकेटेड होंगे तो वहाँ पे चिल्ड्रन जो भी बच्चे होंगे वो कम होंगे, ठीक है। तो वो चीज़ वहाँ पे वो फॉलो करेगी। उसके बाद उसके बाद क्या होगा, उसके बाद जो चाइल्ड मॉरलिटी, उससे क्या होगा, जो चाइल्ड मॉरलिटी यानी बच्चों की जो मृत्यु दर है उसमें भी कमी आएगी, क्योंकि बच्चे कम होंगे तो मृत्यु दर भी, भी कमी आएगी और बहुत ही कम केसेस होंगे कि चाइल्ड बर्थ के समय कोई बच्चा यहाँ पे मरेगा। क्यों? क्योंकि वो एजुकेटेड ना होने के कारण भी वो एक आ, उसका रीज़न होता है, कम टाइम में जल्दी शादी करना, उसके काफ़ी ये प्रॉब्लम हो जाती है उस चीज़ से। तो यहाँ पे वो चीज़ बोल रहे हैं कि अगर वो एजुकेटेड होंगी तो अपनी लाइफ में शादी जो है जो टाइम पे करनी चाहिए उस टाइम पे करेंगी, जो बच्चे जितने होने चाहिए उतने वो करेंगे। उसके बाद जो मॉरलिटी होती है चाइल्ड की वो भी कम हो जाएगी मृत्यु दर, और बहुत ही कम केसेस होंगे कि चाइल्ड बर्थ के टाइम पे कोई किसी की डेथ हो। उसके बाद एक वर्किंग वुमेन, और जो वर्किंग वुमेन होगी अगर वो एजुकेटेड होंगी तो अपने इनकम का नाइन्टी परसेंट वो अपनी फैमिली पे खर्च करेंगी। तो इसलिए हमें अगर हम एक वुमेन को एजुकेटेड करते हैं तो इससे वो बेनिफिट उसे मिलेगा कास्केट का अक्रॉस द सोसाइटी. तो इसका मीनिंग है, और सबसे पहले आपको पता चल गया, सबसे पहले कौन सा आएगा हमारा, सबसे पहले हमारा आएगा आर, ठीक है। तो सबसे पहले आर, उसे एजुकेटेड होना चाहिए। आर के बाद एजुकेटेड होंगी तो लाइफ में शादी जो है बाद में ये वाला आएगा, बाद में बच्चे कम तो उससे चाइल्ड मॉरलिटी में भी असर होगा, ठीक है। और उसके बाद P R P S Q, R P S Q यानी हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगला देखते हैं, we should plan our leisure carefully. Leisure मतलब अवकाश, तो हमें क्या करना चाहिए, अपना जो अवकाश है उसका प्लान यानी उसकी अच्छे से योजना बनानी चाहिए, सावधानी पूर्वक उसकी योजना बनानी चाहिए। The activity we should make कर सकते हैं, हमें वो एक्टिविटी चुननी चाहिए जिससे हमें खुशी मिलती हो, ठीक है। We should choose some interesting and useful है, तो हमें एक्टिविटी कैसे चुननी चाहिए, सम इंटरेस्टिंग जो मनोरंजक हो और उपयोगी हो हमारे, ऐसी एक्टिविटी हमें चुननी चाहिए। It should increase our confidence, ये क्या करती है, हमारे कॉन्फिडेंट आत्मविश्वास को बढ़ाती है। We should then work at it during our leisure, तो हमें इस चीज़ पर काम करना चाहिए अपने अवकाश के दौरान। That is the way to be healthy, wealthy and happy, और यही तरीका होता है हेल्थी, स्वस्थ, समृद्ध और खुश रहने का। अब हमें बताना है कि क्या यहाँ पे इसका सीक्वेंस बनेगा, PQRS कौन सा वाला पहले आएगा। तो सबसे पहले हमारा फर्स्ट आ गया, we should plan our leisure carefully, तो हमें अपनी जो अवकाश है उसका उसकी योजना सावधानी पूर्वक उसकी योजना बनानी चाहिए। उसके बाद क्या आएगा, उसके बाद योजना बनाओगे तो हमें क्या करना चाहिए, हमें सबसे पहले एक ऐसा एक्टिविटी चुननी चाहिए जो कि इंटरेस्टिंग और उपयोगी हो हमारे लिए। तो क्या करेगा, एक तो ये हमारे आत्म विश्वास को बढ़ाता है, क्यू के बाद हमारा आ जाएगा आर, साथ में एक्टिविटी हमें ऐसी चुननी चाहिए जिससे हमें खुशी मिलनी चाहिए, तो इसके बाद हमारा पी आएगा। और उसके बाद तो हमें इन सब चीज़ों के बारे में सोचना चाहिए, या इन सब चीज़ों के बारे में प्लान करना चाहिए कब, अवकाश के दौरान, जब हम वो चीज़ छुट्टियों के टाइम पे हमें ये सब जो है सोचना चाहिए, यानी जब हम छुट्टी पे जा रहे हो तो वहीं पे हमें डिसाइड करना चाहिए कि अब हमें क्या करना है, तो वो चीज़ एक्टिविटी कौन सी करनी है, तो वो चीज़ हमें उस टाइम पे सोचना चाहिए।
तो सबसे पहले हमारा आ गया क्यू, क्यू के बाद हमारा आ गया आर, आर के बाद हमारा आ गया पी, पी के बाद हमारा आ गया एस। और ये सब चीज़ें, यही तरीका होता है हेल्थी, वेल्थी और समृद्ध हैप्पी रहने का। तो क्यू आर पी एस हमारा बिल्कुल राइट हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर थर्ड हमारा इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगला हम बात करते हैं, अगला क्या है, in the first years on his reign Ashoka was an autocrat. अपने शासनकाल के पहले साल में अशोका कैसा शासक था? निरंकुश शासक था। निरंकुश मतलब एक टाइप से निर्दयी आप कह सकते हो, बहुत ही क्रूर टाइप का शासक था अशोका अपने शासनकाल के पहले साल में। The effect over the slaughter on his mind was profound. जो इफेक्ट है किस चीज़ का, नरसंहार यानी स्लाउटर का, जो भी जैसे, आ, जो युद्ध हुआ था उसमें जितने भी डेथ हुई थी उस चीज़ का उसका, आ, जो इफेक्ट है उसके माइंड पे कैसा पड़ा, बहुत ही गहरा उसका असर पड़ा। He was successful but thousand were slain in the battle. वह सक्सेसफुल था, वह सफल था, लेकिन हजारों लोग जो है उस युद्ध में मारे गए थे। About the ninth year he decided to conquer king. About the लगभग नौवें साल में उसने डिसाइड किया कलिंगा को जीतने का। This caused a sudden change of his heart. और यही कारण था उसके एकदम से उसका इस चीज़ ने उसकी जो है जो उसका हार्ट था उसका हृदय परिवर्तन, उसका अचानक से उसका हृदय परिवर्तन कर दिया। And join the Buddhist community and become a monk. और उसने जो है यानी बौद्ध समुदाय को ज्वाइन किया और वो एक संन्यासी बन गया। तो सबसे पहले अशोका अपने शासनकाल के पहले साल में अशोका कैसा शासक था, एक निरंकुश शासक था। और उसके बाद नौवें साल में उसने डिसाइड किया कॉन्क्यूरर क्या करने का, कलिंगा, कलिंगा को जीतने का डिसाइड किया। तो सबसे पहले आर, ठीक है, कलिंगा को जीतने के जो है, और वो जीता भी। तो इसके बाद Q, he was successful but लेकिन क्या हुआ, बहुत सारे लोग यानी हज़ारों लोग वहाँ पे मारे गए थे। और ये सब देख के यानी the effect of over the slaughter on his mind, इसका उसके माइंड पे बहुत ही गहरा असर पड़ा और जिससे उसका हृदय परिवर्तन, अचानक उसका हृदय परिवर्तन हुआ। और हृदय परिवर्तन होने के बाद उसने जो बौद्ध समुदाय को अपनाया और एक वो संन्यासी बन गया। तो आर आएगा, आर के बाद क्यू आएगा, क्यू के बाद पी आएगा और पी के बाद हमारा एस आएगा। ट्रिक क्या है, जब उसने कलिंगा को जीतने का निश्चय किया तो वो क्या हुआ, वो सफल हुआ, यानी आर के बाद हमें पता है कि क्यू आएगा, आर के बाद क्यू हमारा थर्ड और फोर्थ में है, तो इसका मतलब फर्स्ट और सेकंड को हम यहाँ से हटा देंगे। अब थर्ड और फोर्थ में भी आर के बाद क्यू आ गया, अब इसके बाद पी आएगा या एस पहले आएगा, उसमें देखना है।
अब इसमें हज़ारों लोग जो है मारे गए थे, जिसका उसके माइंड पे बहुत ही बुरा असर पड़ा, यानी गहरा प्रभाव पड़ा। यानी इसके बाद हमारा पी आना चाहिए, तो पी हमारा, हमारा फोर्थ वाले में है, तो ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका बिल्कुल राइट है। तो इस चीज़ से आप पूरा पैसेज पढ़ोगे, यानी पूरा जो पढ़ोगे पैराजम्बल, तो वहाँ पे क्लियर हो जाएगा कि कौन सा वाला किसके बाद आएगा। और अब ट्रिक वाले जो है कम आते हैं, यानी अब आपको पूरा पढ़ना पड़ता है पैराजम्बल, उसके बाद मीनिंग निकालोगे तब आपको मैच करना होता है, क्योंकि जिस हिसाब से कंपटीशन बढ़ रहा है तो ट्रिक वाला जो है बहुत ही कम आप देते हैं कि कम टाइम में आप कर पाओ, बट कहीं ना कहीं बहुत ही कम टाइम यहाँ पे लगता है। और ये एक ऐसी है जैसे आप कॉम्प्रिहेंसिव करते हो तो वहाँ पे थोड़ा पैसेज बहुत ज़्यादा होता है। अगर कॉम्प्रिहेंसिव अपना अंडरस्टैंडिंग अच्छी है तो इसमें ज़्यादा टाइम आपका बिल्कुल नहीं लगने वाला है। पाँच क्वेश्चन है तो पाँच मिनट, छः मिनट, सात मिनट इतना आपका मैक्सिमम लगेगा, उससे कम टाइम में भी आपका हो जाएगा। तो यहाँ पे जितने भी इस टाइप के यहाँ पे पैराजम्बल अब आ रहे हैं, 2018 के आप पैराजम्बल देखोगे तो एक्स वाई जेड तीन लाइन के काफ़ी छोटे हैं, शॉर्ट हैं, तो ईजी थे वो। बट 2019 हो सकता है कंपटीशन जिस हिसाब से बढ़ रहा है तो थोड़ा उसका लेवल वो चेंज कर दें। तो हर चीज़ के लिए आपको तैयार रहना है। बाकी क्लोज टेस्ट कॉम्प्रिहेंसिव के लिए मैं अब स्टार्ट करने वाला हूँ यहाँ पे सीरीज़, तो देखते हैं यहाँ पे टाइम मिलता है तो काफ़ी मैं कोशिश कर रहा हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो बनाने की, और वीडियो बनाना स्टार्ट कर दिया मैंने क्लोज टेस्ट की, तो वो जल्दी ही वो अपलोड हो जाएंगी। और जो टारगेट है मेरा हंड्रेड का वो मैं पूरा करने वाला हूँ धीरे धीरे। तो क्लोज टेस्ट आपके काफ़ी आने वाले हैं और कॉम्प्रिहेंसिव की तो आप कर लोगे तो उसमें तो अंडरस्टैंडिंग होता है। बाकी जो टेलीग्राम ग्रुप है उसे ज़रूर ज्वाइन करना, क्योंकि टेलीग्राम ग्रुप पे आप क्या हो रहा है, आपका टेस्ट हो रहा है नाइन पी एम पे टेस्ट आपका हो रहा है, कभी रीजनिंग का होगा तो कभी आपका इंग्लिश का होगा। तो वहाँ पे ये चीज़ आपको देखना है, यानी आपको अपनी स्पीड भी सही करनी है। और साथ में उसके बाद वहाँ पे स्टार्ट किया है मैंने एक टाइप से जो आपका रीडिंग कॉम्प्रिहेंसिव वाला सेक्शन है, यानी एक मैं वहाँ पे पैसेज दूंगा और जिसको आपको रीड करना है, समझना है, इससे आपकी अंडरस्टैंडिंग भी बहुत अच्छी होगी। तो टेलीग्राम को ज्वाइन करना, उसका लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। और ऑल द बेस्ट। बाकी मैं कोशिश कर रहा हूँ ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो बनाने की, आप हर एक वीडियो को देखना, हर एक वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अगर आपका जो ड्रीम है स्टेनोग्राफर बनना है या फिर जो आपका टारगेट है Ssc steno 2019 का एग्जाम क्लियर करने का है, तो धन्यवाद, ऑल द बेस्ट और बेस्ट ऑफ लक।